हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? सब ठीक है ना? Very good. बागवान, आज मैं आप सभी लोगों के समक्ष एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर, Latest Apple Grow चैनल पर एक नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर हुआ हूँ। इसमें मैं आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा। ये देखिए, ये भी सात आठ साल का पौधा है Royel का। ये देखिए इसने कितनी हाइट जो है ले ली है। ये देखिए, ये कोई बीस फुट चला गया है ऊपर। और इसके साइड की ब्रांचेज देखिए कितनी कितनी लंबी हो गई है। ये बिल्कुल जो है ब्लॉक ब्लॉक करने को आई है। और इसमें आप देखो दोस्तों, इसमें कहीं भी तने में देखेंगे आप, नीचे से लेकर ऊपर मेन स्टेम में, ये जो मेन स्टेम है पौधे का, इसमें मेन स्टेम में कहीं भी कहीं भी मेन स्टेम में इसमें जो है कट नहीं है, कैंची तक नहीं लगाई है। मैन चाहे ये है पौधे का जो नीचे से तने से सीधा मैन है, चाहे इसमें जो मैन ब्रांचेज है जैसे कि ये है, ये है, चाहे ये है, कोई भी ब्रांचेज है, इसमें भी जो है बिल्कुल पीछे कट नहीं है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, थोड़ी थोड़ी मैंने इसमें pruning भी कर दी है। आ, तो इसमें क्या किया है मैंने, ये देखिए इसमें बीम्स देखिए आप, ये देखिए पर बीम मैन मैन स्टेम में इसमें बीम्स, ये देखिए मैन स्टेम में पर बीम्स आप लोगों के सामने है। ये प्रैक्टिकल है, ये प्रैक्टिकल है। यहाँ मैं दिखाऊंगा आपको, ये जो एक टहना झुका है नीचे, ये देखिए, ये पिछली बार जो है ओवर क्रॉप की वजह से ये नीचे झुका हुआ है। अब इसमें आगे से ग्रोथ बंद है, अब ये मोटा भी होगा, बीम भी मोटा होगा, तना वो ये टहना भी मोटा होगा। आगे से इसने अपनी जगह पूरी कर दी है। ये देखो ये जा रहा है सर खेत से बाहर, तो इसको कर दिया मैंने अब ब्लॉक, छोड़ दिया इस साल। नेक्स्ट ईयर इसको मैं ब्लॉक कर दूंगा रिंग से। ये देखिए आप, ये सारे, तो ये बीम्स कैसे बने हैं? ये बीम्स ऐसे बने हैं क्योंकि जहाँ ही जो भी वाटर शूट निकला वो मैंने खुले छोड़ दिए, वो मैंने इसमें उसको काटा नहीं। एक साल खुले छोड़ दिए, नेक्स्ट ईयर उसमें जो है आगे रिंग आई। जैसे ये मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, पिछले साल ये दूसरे साल को ये रिंग आ गई थी, तो मैंने ये रिंग पर के साल काट दी थी। ये देखिए रिंग कैसी कटी है, बिल्कुल बीच चौबीस से, बिल्कुल बीच चौबीस से जो है ये रिंग कटी हुई है।
ये देखिए आप, और इसमें जो है आगे तीन बीम निकल गया है, एक पीछे, एक इसके और पीछे और पीछे तक देखिए ये सारी आइज़ जो है इसमें खुल चुकी है। ये ये देखिए नीचे तक, यहाँ तक इसमें आइज़ खुल चुकी है, ये ऊपर से लेकर। इस बारी ये जो नीचे ये बीम्स निकले हुए हैं, इसमें क्या होगा कि इसमें फ्रूट आ सकता है, फ्रूट आ सकता है तो ये मैच्योर हो जाएगा। नेक्स्ट ईयर मैं इसको यहाँ से काट सकता हूँ। तो धीरे धीरे मैं कहाँ आऊँगा, इसमें यहाँ बीम को कहाँ लाऊँगा, यहाँ। तो इस तरह से ये देखिए ये वाटर शूट निकला था, इसमें आगे मैंने रिंग से कट मार के इसमें बीम तैयार कर दिए। ये वाटर शूट निकला हुआ था, इसमें भी अगले साल पिछले साल रिंग से कट मार के इसमें भी बीम जो है निकली हुआ है। ये भी वाटर शूट निकला हुआ था, इसमें भी रिंग काटी थी मैंने, और ये जो है एक साल छोड़ के रिंग काटी थी, अब बीम आ गया है। इसमें जो भी देखिए ऊपर सारे ये जो है वाटर शूट मैंने छोड़े हुए थे और पिछले साल रिंग काटी थी, और इस बार इसमें बीम आ जाएंगे, बीम आए हुए हैं और इसमें फसल भी लगेगी और ये मैच्योर होके फिर मैं इसमें जो है पीछे आ जाऊँगा ऐसे ऐसे नेक्स्ट ईयर जैसे ही इस बार मैच्योर हो जाएगा बीम। ये देखिए ये जो मैंने छोड़े हुए हैं और इसमें देखिए रिंग्स आई हुई है, ये देखिए आपको इस तरीके से रिंग्स काटनी है। ये लाइफ टाइम के लिए बंद है। अब अब इससे आपने फसल लेनी है। जब ये पीछे दो तीन साल में स्प्राउट हो जाएंगे बीम, अभी तो यहाँ निकलेंगे फसल देंगे, जब यहाँ निकलेंगे और वो मैच्योर हो जाएंगे तभी आपने उसको काटना है। ऐसे नहीं काटना जैसे ये अभी मैच्योर नहीं हुआ, अभी मैं यहाँ से काट दूंगा तो ये फसल दे के ग्रोथ में चला जाएगा। जब इसमें मैच्योर हो जाएगा, इसमें फसल आ जाएगी, तभी आप इसको यहाँ से काट सकते हैं। ये गलतियाँ बहुत कर रहे हैं लोग। वहीं से आप काटे जहाँ से बीम आपके मैच्योर हो रखा है। जैसे मैं आपको दिखाऊंगा कहीं इसमें आ, जैसे ये बीम्स है, ये बीम्स मैच्योर हो रखे है, ये देखिए इसमें फसल आ रखी है, आ रखी नहीं इसमें फसल, ये देखिए, ये देखिए आपको, आप इसको यहाँ से काट सकते हैं because these beams are matured, इसने फसल दे रखी है, ये मैच्योर हो चुका है। अब यहाँ से आप काटेंगे तो ये ग्रोथ में नहीं जाएगा, ठीक है जी। अगर आप ऐसे नए बीम से काटेंगे यूँ करके जिसमें फसल नहीं आई है अभी, यहाँ से काटेंगे तो ये फसल देके बीम में चला जाएगा, फिर आपको इसमें और आगे जाना पड़ेगा। तो इसलिए pruning ही मेन है। मैं ये भी नहीं बोलता हूँ कि आप पौधे की ग्रोथ को रोकिए, पौधा बनाइए आप। पौधा जो आपका दस साल में बनना है ना, वो इस तरह से जो है आपका पाँच साल में बनेगा और उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा। जब आपके इसमें पूरे इसमें यहाँ से लेकर आगे तक आपके मूवमेंट क्या है, इसमें एक्टिविटी है, हर जगह इसमें आपके पास जो है बीम है। तो इससे क्या हो जाता है, इससे टहना जो है मजबूत होता है। टूटता कौन सा है, जैसे आपने एंगल दिए हुए पहल के पुराने पौधे में, जैसे यहाँ से खड़ा कर दिया जी आपने, इधर को घुमा दिया पौधा, तो ये जो है यहाँ धूप आ, क्या बोलते हैं बर्फ़ टिकेगी ना, तो ये टूट जाएगा क्योंकि यहाँ तो कट है। और ये जो ये वुड है ना, ये अंदर तक सड़ जाएगा और ये जो है धीरे धीरे जो है पीछे वीक होता रहेगा। तो इसलिए ऐसे कट जो मारता है ना, वही बर्फ़ से टूटते हैं। ऐसे में अगर बर्फ़ टिकेगी ना, कितना भारी है देख लो, क्योंकि इसमें एक्टिविटी है हर जगह, इसमें कहीं भी इसमें कट नहीं है, इसमें सारे में एक्टिविटी है। ये देखिए आगे तक, चोटी तक आगे ये मैंने ब्लॉक कर दिया। अगर इसमें बर्फ़ भी टिकेगी तो ये क्या है, बर्फ़ झड़ जाएगी। ये देखिए इतना सख्त है ये। तो मैं नई टेक्निक्स, मैं यही कहना चाहता हूँ कि नई टेक्निक्स के साथ आप जो है काम करिए, पुराने वाले अभ्यास धीरे धीरे त्यागने की कोशिश कीजिए और बगीचा बनाने के साथ साथ अर्निंग भी लीजिए, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं, जिसके लिए आप लोगों ने खेत ख़राब कर दिए हैं, फसल भी नहीं। ये देखिए आपको मैं दिखाता हूँ पौधा, देखिए किस प्रकार से बना हुआ है। टहने देखिए आप, ये दो दो साल में, तीन तीन साल में बने हुए ये पौधे, ये टहने ये जो है, ये देखिए। अब इसमें बीम्स भी बने हुए हैं, ये देखिए इसमें फसल आएगी। इसमें तीन तीन चार चार पेटी में सेब की उतारूँगा आप, सात सात आठ आठ साल के पौधे के पौधे में। किसी को अगर कोई क्वेश्चन हो, आप आना चाहते हो, आपको मैं बता सकता हूँ, सिखा सकता हूँ, दिखा सकता हूँ। आइए देखिए, समझिए और करिए। अगर आपने खेत ख़राब कर दिए हैं, उसमें बगीचे लगा दिए हैं, फसल नहीं हो पा रही है, तो आप बगीचे में टूट के पड़िए। अपना जो टाइम है ना दिन का बारह घंटे का, उसमें से आप 80% टाइम जो है बगीचे को दीजिए, तभी आप सक्सीड हो पाएंगे। लगा तो दिए है, अब उसमें मेहनत भी करना है, मेहनत करनी है नई टेक्निक्स के साथ। तो मैं ज़्यादा नहीं बताऊँगा, मैं बस आपसे लोगों से सभी से एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट कीजिए, ताकि सारी जो भी मैं नई वीडियोस आपके लिए डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि मैं हर स्टेप पर जो है, हर स्टेप पर आपको वीडियोस बना के भेजूँगा, प्रैक्टिकली दिखाऊँगा इसमें कैसी फ्रूट आएंगे, कितने फ्रूट आएंगे, किस क्वालिटी के आएंगे, फिर नेक्स्ट ईयर में इसमें कैसी pruning करूँगा, ये सारा कुछ मैं आपको टाइम टू टाइम बताते रहूँगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना होगा, तभी आपको पता लगेगा। और मेरी हर दिन वीडियो मैं अपलोड करता हूँ, क्योंकि मैं बगीचे में होता हूँ डेली, तो मैं हर टॉपिक पर जो मैं नया काम, जो मैंने जिसमें सक्सेसफुल पाई है, वो काम मैं जब करता हूँ तो उसकी वीडियो बना के आप सभी लोगों के साथ डायरेक्ट शेयर करूँगा। मुझे नहीं है चेहरे दिखाने की ज़रूरत, मुझे है काम दिखाने की ज़रूरत। ये देखिए, जो भाई मेरे जैसा गरीब है, जिसके पास सिर्फ मेहनत है, वो मेरे साथ जुड़े और मैं उसको बताऊँगा कि कैसे करना है, free of cost. Thank you. जय हिंद, जय भारत।